Hello everyone, I am Lokesh and welcome back to the channel So friends, this video is related to Wipro Elite NTS 2022 batch phase 2 eligibility and data form update Okay, there is a very two big updates from Wipro team that is related to eligibility and data form Okay, so आज सभी students को मतलब थोड़ी देर पहले जो है Wipro का वापस link आ गई थी मतलब Wipro की तरख से वापस data form के update की link आ गई थी फिर भी form open नहीं हो रहा है, यह error क्यों आ रही है, इस से related बात करेंगे इसी के साथ सथ मैं आपको बता दू कि एक bad news है Bad news यह है कि additional criteria जो है वो 6 months का हो चुका है तो क्या जो September में मतलब candidates ने test दिया था September test candidates are eligible in phase 2 or not मतलब आप यहाँ पर eligible होंगे कब 22 batch वापस eligible होंगे again Wipro में सारी queries पर आज हम इस वीडियो में बात करने वाले तो बिना देरी करें वीडियो को start करते हैं अब मैं आपको यहाँ पर बता दू कि काफी सारे candidates ने मुझे यह जो Wipro वाली वीडियो जे इसमें यहाँ पर पूछा था यहाँ पर काफी सारा पूछा था कि तो मैं आपको यहाँ पर बता दू कि उन्होंने यह जो चीज है वो इसके बारे में मतलब जो है वो बता रखा है अब हम जब Superset के platform पे चलते हैं और हम यहाँ पर देखते हैं तो उन्होंने एक additional criteria बता दिया है एक इन्होंने criteria रख दिया है कि यहाँ पर उन्होंने बता दिया है यह सारी चीज की candidate who have participated in any selection process held by Wipro in the last six months are not eligible दोस्तों यह बहुती बड़ी bad news है क्योंकि मैं आपको बताऊं कि यहाँ पर जब हमने orientation session की बात करी थी तो वहाँ पर हमें Wipro team की तरफ से बताया गया था कि 3 month का criteria यह applicable होगा पर पता नहीं अभी यहाँ पर 6 month का criteria आ चुका है अब इस चीज के बारे में मैं आपको क्या कहूं पर मैं सिफ आपको यही बोलना चाहता हूँ कि आप हमें wait करना पड़ेगा क्योंकि हमारे पास अभी कोई और option है ही नहीं क्योंकि वहाँ पर उन्होंने साफ यह mention कर दिया है कि last 6 month में मतलब आप September से भी गिनेंगे ठीक है September से भी गिनेंगे तो September, October, November और यह December चल रहा है मतलब अभी तो मतलब यह 4 month ही है मतलब यह 14 माईना ही है तो इसलिए मैं आपको यह बोलना चाता हूँ कि यहाँ पर सबसे बड़ी बात यह है कि 6 month का criteria applicable हो चुका है इसलिए अभी अगर आपने September में टेस्ट दिया है तो आप eligible नहीं हो पाएंगे अगर आप reject भी हो चुके हैं इंटर्विव में तो भी अप eligible नहीं हो पाएंगे असेस्मेंट दिया है तो भी अप eligible नहीं हो पाएंगे अगर आपने विपरो की इससे पहले exam नहीं दिये तो ही आप eligible हैं चाहें आप 21 batch me की तरफ से revise India gate 22 के बारे में बताना चाता हूँ जो की gate और EAC की तरफ से है और मैं हाँ पर आपको बता दू कि यह mock test है जहाँ पर आपको gate 22 pattern और syllabus सारी चीज़े मिलेगी golden chance है कि आप अपनी जो preparation है वो free में कर सकते हैं 19th December 21 मतलब यहाँ पर Sunday जो है इसका timing है 3 p.m. enroll now कर सकते हैं और मैं आपको काफी जारी चीज़े बता रहा हूँ कि यहाँ पर जो gate है उसको convert के साथ आप जाके crack कर सकते हैं यहाँ पर मैं आपको बता दू कि जो 100 lucky participants है वो exciting rewards जीतेंगे जैसे कि Apple, iPad, JBL, headphones, Samsung, Tab JBL, speaker, Amazon, voucher ठीक है तो यहाँ पर practice कर सकते हैं best question gate और compete कर सकते 1000 to get the real time ranking इसी के साथ सद मैं आपको यहाँ पर बता दू कि यह जो offer alert gate और EAC की तरफ से आपको कितना pay करना पड़ेगा और आप कितना save कर रहे हैं ठीक है तो सारे subscriptions की चीज़े उन्होंने यहाँ पर बता रखिए और मैं आपको अनकेडमी की तरफ से यह भी बताना चाहता हूँ कि कॉमबोट है ultimate practice test gate और EAC examination के लिए तो आप enroll कर सकते हैं हमारा code है BAGORA10 BAGORA10 उसको use करके आप enroll कर सकते हैं कॉमबोट का सबसे बड़ा advantage यह है कि यहाँ पर आप discover करेंगे अनकेडमी कॉमबोट experience लाइव कॉमबोट रहेगा 1000 of learner के साथ best questions रहेंगे top charts रहेंगे instant leaderboard पर आपको पता चलेगा कि आप किस टाइब से यहाँ पर best है आपका क्या मतलब stand है score, leaderboard, rating, awards यहाँ पर सारी चीज़े जरूर से इसमें apply कीजेगा 2020 और 22 batch है तो मैं आपको एक चीज़ यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि September test candidate अभी यहाँ पर eligible नहीं है पर अगर ऐसा कोई update मिलेगा तो मैं आपको बताऊंगा 22 batch कब eligible होंगे वापस मैं आपको बता दू hiring वापस आएगी क्योंकि उन्होंने बोला था मतलब orientation session में यह तो कहा गया था कि वहाँ पर hiring वापस आने के chances है ठीक है तो मैं आपको एक चीज़ यहाँ पर यह mention करना चाहता हूँ कि विपरो टीम की तरफ से अगर कुछ ऐसा update रखा गया है तो हो सकता है अगर कुछ changes हो जाए तो बहुत अच्छी बात है मैं तो चाहता हूँ कि दोस्तो अभी ही changes हो जाए और 3 month वाला criteria applicable हो जाए कि वापस से आप सभी इसमें apply कर सके पर अभी हम कुछ नहीं कर सकते हैं अगर आपने सितंबर में exam दिये तो अभी आप यहाँ पर eligible नहीं है अब दोस्तो विपरो की तरफ से ही है यहाँ पर data collection का form आ रहा है greetings from Wipro, hope you are doing well if you are not able to access the earlier link please use the below link and respond as the earliest ठीक है अभी इस form पर क्लिक कर रहे तो यह form open नहीं हो रहा है तो इसका सिर्फ एक ही मतलब मैं आपको बता दू इसका सिर्फ एक ही point है और इसका सिर्फ एक ही solution है आप wait कीजिए क्योंकि Wipro team की तरफ से अगर यह form open नहीं हो रहा है तो manager.campus.vipro.com पर आप mail कीजिए ठीक है उनकी तरफ से mail का reply थोड़े दिन में आएगा पर अगर आपको tension लेने की ज़रुरत नहीं है मुझे पता है आज last date है उन्होंने बोला था कि आपको जल्दी से जल्दी करना है पर यह form open नहीं हो रहा है तो आप उन्हें mail करिए हो सकता है कि वो आपको वापस एक नया form भेजे इसी के सास्थ मैं आपको एक चीज बोलना चाता हूँ कि super set पे आपने अपनी update कर दी है profile तो कोई दिक्कत नहीं है मतलब यह questions जो है उनको edit करके update कर दी है तो कोई दिक्कत नहीं है नया mail वापस आएगा मैं आपको बता रहा हूँ नया mail वापस आने के chance से अब यह भी form open नहीं हो रहा है आपने दोस्तों के शेयर कीजेगा thanks for watching the video